आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही बढ़िया सी स्वीट की रेसिपी लेके आई हूँ और ये मिठाई बहुत ही जल्दी बन जाती है। अगर आपने पहले कभी मिठाई नहीं बनाई है तो भी आप इस मिठाई को बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं। तो मैं रेनू Cookkkwithrenu में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और अच्छी बात यह है कि इस मिठाई को बनाने के लिए हमें मावा चाशनी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम सिर्फ एक कप दूध से इस मिठाई को बना के तैयार करेंगे। बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बन जाती है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो इस दिवाली पे आप लोग अपने अपने घर पे ज़रूर से इस मिठाई को बनाइएगा। और हम लोग मार्केट से बहुत ही महंगी महंगी मिठाइयाँ लाते हैं तो उसकी शुद्धता का भी हमें नहीं पता होता है कि वो किस तरीके से बनाई गई है या फिर कितने दिन पुरानी मिठाई है। अगर आप लोग मेरे तरीके से घर पे बनाएंगे तो बहुत ही ताज़ी मिठाई बना के तैयार कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ज़्यादा खर्च भी नहीं लगेगा इसमें, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है हमें। बहुत कम चीज़ों से हम इस मिठाई को बना के तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि आने वाली सभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो यहाँ पे हम ले रहे हैं एक कप सूजी। आप स्टार्टिंग में ही कोई कप या कटोरी सेट कर लीजिए तो उसी से सारी चीज़ें मेजर करिएगा। तो ये यहाँ पे मीडियम सा वाली सूजी है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो थोड़ा सा ग्राइंड कर लीजिएगा। और यहाँ पे हमने जिस कप से सूजी लिया है उसी कप से दूध लिया है। तो आ, सूजी में दूध डाल के हम फेंट लेंगे, मतलब कि आ, डिप करके रख देंगे। तो यहाँ पे अभी हमने आधा कप दूध डाला है और सूजी हमारी उसी में मिक्स हो गई है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, एकदम से दूध नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा सा दूध करके डालेंगे हम। और अभी हम इसको ढक के करीब आधे घंटे तक रख देंगे ताकि सूजी जो है बहुत अच्छे से फूल जाए। और जब तक सूजी हमारी फूल रही है तब तक हम चीनी को पीस लेते हैं, पाउडर बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने चीनी लिया है पाँच बड़े चम्मच चीनी लिया है, करीब जो है आधे कप के बराबर चीनी हो गए, जिससे हमने दूध लिया था नाप के, उसी आधे कप के बराबर चीनी हो गई है। तो हमने दो इलायची डाल दी है फ्लेवर के लिए। अगर आप लोगों को इलायची का फ्लेवर नहीं पसंद है तो स्किप भी कर सकते हैं। तो चीनी को हमने पीस, चीनी का पाउडर बना के हमने रख दिया है। तो अब सूजी को चेक कर लेते हैं। आधे घंटे के बाद सूजी हमारी जो है एकदम मक्खन की तरह सॉफ्ट हो गई है, बढ़िया मलाई सी हो गई है। तो अब चलते हैं गैस की तरफ़। यहाँ पे हमने एक बड़ा चम्मच घी डाला है और कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाले हैं। तो इसमें हमने काजू, आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, जो भी पसंद हो। अगर जो नहीं पसंद है तो उसको स्किप भी कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास ड्राई फ्रूट्स नहीं है तो बिना ड्राई फ्रूट के भी आप इसे बना सकते हैं। और तो ये हमारे ड्राई फ्रूट जो है रोस्ट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें सूजी डाल के भूनेंगे। तो ये देखिए, मैंने उतने ही एक ही चम्मच घी में ड्राई फ्रूट को रोस्ट किया है और सूजी डाल के हम इसमें इसको भी भूनेंगे। तो यहाँ पे ये आप लोग देख सकते हैं, हमने बहुत ज़्यादा घी का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ एक चम्मच अभी मैंने घी डाला है। तो लगातार चलाते हुए हमें इसे भूनना है और ये भूनते भूनते हमें करीब आठ से दस मिनट लग जाएँगे, क्योंकि सूजी हमारी अभी दूध में फूली हुई है। तो जब इसको लगातार हम चलाते हुए भूनेंगे तो इसका खिला खिला दाना सब अलग सा हो जाएगा। अभी आप लोग देख सकते हैं कि इसमें गुठलियाँ बनी हुई हैं, लेकिन जब ये पूरी तरह से हम अच्छे से भून लेंगे तो इसका एकदम खिला खिला सा पाउडर सा होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि गुठलियाँ इसकी कम हो चुकी हैं, यानी कि सूजी हमारी बहुत ही अच्छे से भून चुकी है। तो फ्रेंड्स, इसे भूनते भूनते करीब हमें आठ मिनट लग गया है और इसको ना हमने आ, मीडियम फ्लेम पे भूना है। तो धीरे धीरे सूजी का कलर भी चेंज हो रहा है, आप लोग देख सकते हैं। हमने गैस को ऑफ़ कर दिया है और सूजी हमारी ठंडी हो चुकी है। ठंडी यानी कि मतलब हल्का सा गुनगुनी है। अब हम इसमें जो चीनी का पाउडर बनाया है वो डाल देंगे और कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल के मिलाएंगे, यानी कि इतनी गर्म होनी चाहिए कि हम अपने हाथों में ले सकें। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को याद दिला दूं कि मतलब वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर दीजिएगा। तो ये आप लोग देख सकते हैं, जब मैंने चीनी को डाला है तो जो सूजी है हल्का सा बाइंड होना शुरू हो गई है। अब अगर आपको लगता है कि इसका लड्डू नहीं बन पाएगा तो आप एक चम्मच घी इसमें और ऐड कर सकते हैं अगर ज़रूरत लगे तो, नहीं तो घी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये लड्डू ऐसे ही बन जाते हैं बहुत ही आसानी से।
तो ये आप लोग देख सकते हैं कि बढ़िया सा बाइंड हो रहा है। तो अब हम लड्डू बना लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही कम खर्च में हम लोग बहुत ही महँगी सी मिठाई घर पे बना के तैयार कर सकते हैं, एकदम शुद्धता के साथ। तो ये आप लोग देख सकते हैं। अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो मेरी वीडियो आप अपने फ्रेंड एंड फैमिली मेंबर्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि आने वाली सभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो फ्रेंड्स, वीडियो जो है पूरा देखिएगा, स्किप करके मत देखिएगा, तभी आपको सारी चीज़ें पता चल पाएंगी। आ, तो अब हम सारे लड्डू ऐसे ही बना लेंगे। ये आप लोग देख सकते हैं कितनी आसान रेसिपी है, कितनी जल्दी बन जाते हैं। सिर्फ 20 मिनट में हम आ, ये लड्डू बना के तैयार कर सकते हैं और बहुत कम खर्च में बने हैं, यानी कि एक कप दूध और एक कप सूजी से हमने ये लड्डू बनाए हैं। और बहुत आसान रेसिपी है। अगर अचानक से मेहमान आ जाएं तो आप लोग ये लड्डू बना के तैयार कर सकते हैं। मेहमानों का मुंह मीठा करिए। ये देख सकते हैं कितने, और यहाँ पे हमने थोड़ा सा सिल्वर वर्क लगा के सजा दिया है। तो देखिए आप, मेरे सारे लड्डू बन गए हैं, कितने स्वादिष्ट हैं। मैं यहाँ पे आप लोगों को तोड़ के दिखाती हूँ कि कितने सॉफ्ट बने हैं, कितने यम्मी से हैं, देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। बस आ, देखते हैं। अगर आपने एक लड्डू खा लिया तो बस खाते ही जाएंगे, क्योंकि पेट भरेगा मन नहीं, इतने स्वादिष्ट लड्डू बने हैं। तो आ, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.